Welcome back to our channel cutting and stitching lover. आज हम बेबी के लिए ड्रेस की Cutting करेंगे। तो उसके लिए हमारे पास ये बचा हुआ फैब्रिक है, सूट में से जो बचता है फैब्रिक वही हम यूज़ करेंगे। तो उसके लिए ये कुछ पीसेस हैं, हम उनका यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले फैब्रिक को हम फोर फोल्ड करके रखेंगे। अब इसकी जो यहाँ से लंबाई रखी है वो हमने 18 इंच रखी है और कमर पे हमने यहाँ से 10 इंच रखा है। अब यहाँ से हम 8 इंच पर मार्किंग करेंगे। अब यहाँ से हम 2 इंच क्रॉच एरिया के लिए रखेंगे और ढाई इंच को हम यहाँ से ऊपर छोड़ते हुए 2 इंच भी रख सकते हैं आप, उसको छोड़ते हुए हम यहाँ से 8.5 इंच पर हमने मार्किंग किया। अब इस मार्किंग को हम इस यहाँ से सीधा कर लेंगे और इस तरीके से यहाँ से एक कर्व शेप देंगे। हल्का सा राउंड में देना है, हमें ज़्यादा गहराई नहीं देनी है। अब यहाँ से हम मोहरी पर 7 इंच की मार्किंग करेंगे। अब इस कॉर्नर को क्रॉच एरिया से हम मोहरी की मार्किंग को इस तरीके से मिला देंगे। अब यहाँ से हम इसकी Cutting कर देंगे जो हमने मार्किंग की थी। अब ये जो पट्टी है हमारे पास, इसको हम कमर पे यूज़ करेंगे। इसकी लंबाई हमने कमर के हिसाब से रखी है और चौड़ाई वो हमने 3 इंच रखी है। अब हम top की Cutting करेंगे। तो उसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा हुआ। ऊपर से हम यहाँ से 3 इंच को छोड़ते हुए हमने top की जो लेंथ ली है वो 14 इंच ली है। अब यहाँ से हम 4.5 इंच पर यहाँ से इसकी मार्किंग करेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से जो हम आर्म होल रखेंगे वो हम 5 इंच पर रखेंगे, 2 इंच ऊपर की तरफ छोड़ेंगे और यहाँ से हम 3 इंच पर मार्किंग करेंगे। अब इस तरीके से हमने मार्किंग कर दी है। जो फिटिंग का निशान लगाएंगे वो हम 6 इंच पर लगाएंगे। पे भी हम यहाँ से 3 इंच पर ही निशान लगाएंगे। इस तरीके से हम दोनों मार्किंग को मिला देंगे। अब इस तरीके से हम इसकी यहाँ से Cutting कर देंगे। ये फ्रेंड्स हमारी Cutting हो चुकी है। अब ये हमारे पास पट्टियाँ हैं, इनकी लेंथ हमने यहाँ से 7 इंच रखी है और चौड़ाई हमने 3 इंच की रखी है। अब इस तरीके से हम इनको फोल्ड करेंगे और ये हमारे शोल्डर पर यहाँ से अटैच होंगे। अब हम इनके लिए फ्रिल Cutting करेंगे। तो ये हमने 4 फोल्ड फैब्रिक को कर रखा हुआ है। अब यहाँ से नीचे की साइड से हम यहाँ से 2.5 इंच को छोड़ते हुए इस तरीके से हम इनकी Cutting कर देंगे। बॉटम पार्ट पे हमने क्रॉच एरिया को अटैच कर लिया है इस तरीके से यहाँ से। अब यहाँ से हमने यहाँ जो मोरी थी वहाँ पे भी हमने ऊपर के top की कलर की पट्टी रख के अटैच कर लिया। अब इस तरीके से हम इसको रखेंगे और यहाँ हम क्रॉच एरिया के पास फिटिंग लगा देंगे। अब यहाँ ऊपर हमने जो पट्टी कट की थी उसको हम सीधी साइड अंदर से रखते हुए अटैच कर लिया। अब ऊपर की तरफ मैं इसको निकाल के इस तरीके से रखते हुए हाफ इंच की फोल्डिंग करके यहाँ से इसे चारों तरफ सिलाई लगा के अटैच कर देंगे। हमें एक साइड खुला रखना है 1 इंच के लिए, जिसमें हम इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। फ्रेंड्स हमने यहाँ से इसमें सिलाई लगा ली है। अब इस तरीके से पिन की हेल्प से हम इसमें इलास्टिक को लगा देंगे।
लास्टिक को हमने अपने कमर के हिसाब से, जो भी आपकी बेबी की कमर है उसमें से हमने थ्री इंच को कम रखते हुए लास्टिक को लिया है। जो भी आपका मेज़रमेंट है कमर का उसमें से हम थ्री इंच कम रखेंगे लास्टिक को। अब इस तरीके से हमने लास्टिक को इसमें इंसर्ट कर लिया है। अब यहाँ से दोनों पार्ट को हम यहाँ से जब पकड़ेंगे लास्टिक को दोनों कॉर्नर को, अब ऊपर एक के ऊपर एक रखते हुए यहाँ से हम सिलाई लगा के इन्हें अटैच कर देंगे। अब यहाँ से फ्रेंड्स हमने टॉप पर एक पीछे की साइड से हमने एक पट्टी अटैच की है जिसका हमने बॉटम तैयार किया था। अब उस पट्टी को हम सीधी साइड रखते हुए यहाँ से अटैच कर देंगे। इसी तरीके से हम दोनों पार्ट पर यही प्रोसेस करेंगे। हमने अटैच कर लिया है। अब इस तरीके से हमने ये पट्टी जो ली थी शोल्डर पे अटैच करने के लिए उसको हम इस तरीके से रखेंगे और जो हमने फ्रिल कट की थी उसको हम छोटी छोटी प्लेट्स लगा के इन बेल्ट पर अटैच करेंगे। इस तरीके से हम छोटी छोटी प्लेट्स लगाएंगे और यहाँ सिलाई लगा के इन्हें अटैच कर लेंगे। दूसरे कॉर्नर को हम इस तरीके से आगे की साइड पलट देंगे और यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको फ्रिल को रेडी कर लिया है। अब इसे हम शोल्डर पर अटैच करेंगे। इसी तरीके से दोनों फ्रिल को हम रेडी करेंगे और फिर शोल्डर पर इसे अटैच करेंगे। इस तरीके से हमने टू इंच की ये पट्टी ली है। यहाँ शोल्डर पे हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से इस फ्रिल को हम अपनी साइड रखेंगे और यहाँ हम सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से दोनों फ्रिल को रेडी करके यहाँ लगा के सिलाई लगाएंगे। अब इस तरीके से फ्रेंड हमने इस टॉप को रेडी कर लिया है। अब यहाँ से हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। अब हम यहाँ फ्रेंड्स फिटिंग लगा देंगे। अब इस तरीके से हमारी ड्रेस बन के रेडी है। अब आप इस तरीके से बचे हुए फैब्रिक से अपने बेबी के लिए ड्रेस आसानी से तैयार कर सकते हैं, जो समर के लिए काफ़ी कंफर्टेबल है। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, keep supporting me. Thanks for watching.